ओडिशा सरकार ने राज्य के धान किसानों को 800 रुपये प्रति क्विंटल अतिरिक्त देने की घोषणा की है, जबकि केंद्र की ओर से पहले ही धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य 2300 रुपये तय है। अब ओडिशा के किसानों को इस रकम बढ़ोतरी के बाद 3100 रुपये प्रति क्विंटल का दाम मिलेगा। मुख्यमंत्री माझी 8 दिसंबर को बरगढ़ जिले के सोहेला में राज्य स्तरीय किसान सम्मेलन में इस राशि को जारी करेंगे। बता दें कि राज्य सरकार ने विधानसभा चुनावी में यह राशि देने का वादा किया था, जिसे सरकार बनते ही पहली कैबिनेट बैठक में मंजूरी दी गई थी। ओडिशा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी ने गुरुवार को राज्य के किसानों के हित में बड़ा फैसला लेते हुए धान के लिए प्रति क्विंटल 800 रुपये अतिरिक्त देने की घोषणा की है। एजेंसी के अनुसार भुवनेश्वर में अखिल भारतीय सहकारी सप्ताह 2024 के अवसर कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने कहा कि किसानों की दुखद स्थिति के लिए पिछली बीजद सरकार जिम्मेदार है। उन्होंने आरोप लगाया कि बीजद सरकार के दौरान राज्य के कुछ किसान कर्ज के बोझ तले दबकर आत्महत्या करने को मजबूर हुए थे। उन्होंने दावा किया कि भाजपा सरकार में ओडिशा में ऐसी स्थिति नहीं आएगी। मुख्यमंत्री माझी ने कहा कि किसानों को इनपुट सहायता के रूप में प्रति क्विंटल धान पर 800 रुपये अतिरिक्त दिए जाएंगे, क्योंकि ओडिशा के किसान अक्सर बाढ़, चक्रवात, सूखा, सूखे और कीटों के हमलों जैसी विभिन्न आपदाओं से प्रभावित होते हैं। उन्होंने कहा कि अब ओडिशा के किसानों को धान पर तीन हजार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल मिलेंगे। माझी ने कहा कि धान के लिए तीन हजार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल की इस राशि में न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP के रूप में दो हजार तीन सौ रुपये और इनपुट सहायता के रूप में आठ सौ रुपये शामिल हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि पिछली बीजद सरकार ने ओडिशा के किसानों के साथ विश्वासघात किया है। उन्होंने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने नौ साल पहले बरगढ़ जिले के सोहेला में एक किसान रैली में धान पर एक सौ रुपये प्रति क्विंटल बोनस देने की घोषणा की थी। यह गरीबी से जूझ रहे किसानों के लिए बहुत मददगार हो सकता था, लेकिन किसानों को सरकार से बोनस के तौर पर एक रुपये भी नहीं मिला। सीएम माझी ने कहा कि हम 8 दिसंबर को उसी स्थान सोहेला पर किसानों को 800 रुपये प्रति क्विंटल देंगे, जहां पूर्व मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने धान पर 100 रुपये प्रति क्विंटल बोनस देने की असफल घोषणा की थी। भाजपा ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में ओडिशा के धान किसानों को तीन हजार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल देने का वादा किया था। मुख्यमंत्री ने कहा कि भाजपा सरकार ने अपनी पहली कैबिनेट बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री ने यह कहा कि सरकार 8 दिसंबर को बरगढ़ जिले के सोहेला में राज्य स्तरीय किसान सम्मेलन आयोजित करेगी, जहां किसानों को प्रति क्विंटल 800 रुपये अतिरिक्त दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि MSP के साथ यह अतिरिक्त भुगतान डीबीटी के जरिए 48 घंटे के भीतर सीधे किसानों के बैंक खातों में भेजा जाएगा। Bureau report, market times TV.